आज के इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे जयप्रकाश पावर वेंचर स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक में धीरे धीरे एकुमुलेशन कर कर के इस समय जो मेरा personal short term trading prospect से जो हमने बाइंग करा था, लगभग फाइव रुपीज़ सेवेंटी पैसे पे फोर्टी फोर परसेंट का गेन हमारा पर्सनल चल रहा है। हमने कहा this is just a beginning, बड़े ट्रेंड अभी भी पेंडिंग है। तो एपिसोड में आगे बढ़ें इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करके डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लें अगर आपको एक्टिव ट्रेडिंग कम्युनिटी और लर्निंग ग्रुप से जुड़ना है तो। इस समय स्टॉक अपने लगभग जो है 52 वीक हाई के आसपास ही ट्रेड करते दिख रहा है। यहाँ अगर इस स्टॉक के न्यूज़ को देखेंगे तो रिसेंटली न्यूज़ कुछ बहुत बड़े नहीं दिखे, वो कुछ कमेंट भी आते दिखे थे जो ये अपने कार्य को एक्सपेंड कर रहा है उसको लेकर के फंडामेंटली अगर आप एनालिसिस करेंगे तो समझ पाएंगे। रिसेंट उसके अलावा कुछ बहुत बड़े न्यूज़ नहीं हैं। और यहाँ देखेंगे तो जो इसके जो डिलीवरी है वो काफ़ी फेवरेबल डिलीवरी दिख रहे हैं और मेरा एक्सपेक्टेशन है कि इस समय एक बार इस स्टॉक में जो टेन के आसपास के लेवल के ब्रेकआउट होते हैं उसके बाद हम बड़े ट्रेंड भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यहाँ डिलीवरी देखेंगे तो 52 के हाई के प्राइस पर भी जो डिलीवरी है वो कंटिन्यूअस बड़े डिलीवरी इस स्टॉक में देखने को मिल रहे हैं। और इस समय इस स्टॉक के जो टेक्निकल ट्रेंड है वो काफ़ी आउट परफॉर्मिंग है। आउट परफॉर्मिंग ट्रेंड के साथ ही जो डिलीवरी है वो बेटर है, जो वॉल्यूम है वो हायर वॉल्यूम के साथ स्टॉक ट्रेंड काफ़ी फेवरेबल कर रहा है। कंपनी ने अपने इन्वेस्टमेंट काफ़ी बढ़ाए हैं। और यहाँ देखेंगे एक कंसोलिडेट के बाद एक ब्रेकआउट हुआ और ये नाइन टेन का एक रेजिस्टेंस है जहाँ से सप्लाई दिख सकता है। तो पहला टारगेट जो है नाइन रुपीज़ थर्टी फाइव से टेन के आसपास का टारगेट होने वाला है। एक बार इस जोन को रिट्रेस करता है फिर एक बड़े ट्रेंड रिलायंस पावर जैसे हम एक्सपेक्ट करेंगे। तो अगर ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो यहाँ ये देखेंगे इस ट्रेंड लाइन को इसने कभी ब्रेकडाउन किया ही नहीं, कंटिन्यूस इसको रिस्पेक्ट कर रहा है। और अभी जो लोअर लो लोअर हाई जो जो ट्रेंड होता है वीकनेस का, उसको इसने यहाँ से चेंज करके जो ट्रेंड इस समय है हायर हाई हायर लो का दिख रहा है, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड माना जाता है। यहाँ देखेंगे ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड माना जाता है और टेन के आसपास का पहला सप्लाई दिख सकता है। तो मुझे लगता है कि पोजीशन बनाए रखें। और जो हमने कहा था आपको, यहाँ देखेंगे पहला ट्रेंड रिजेक्शन रहा और अगेन यहाँ ब्रेकआउट करते, यहाँ देखेंगे ब्रेकआउट करते दिख रहा है और यहाँ से एक बड़ा ट्रेंड दिख सकता है। और मैं ये जानना चाहूँगा कि आपको ये पता है कि नहीं ये कौन सा ट्रेंड होता है, ये कौन सा ट्रेंड है, ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में बताएं। जैसे बहुत सारे inverse head and shoulder, rounding pattern, cup and handle, तो ये कौन से पैटर्न है अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।